पटना एम से एक किलोमेटर के दूरी पे मकान बिक्री का नमस्कार मेरा नाम है भूशन और आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं मकान बिक्री के लिए ये ब्रिंदावन कॉलनी में बालमी एरिया कहलाता है और ये कॉलनी का नाम ब्रिंदावन है और ये देखिए हम लो हो रहा है और आई ये मकान के अंदर हम लोग चलते हैं इन करते के साथ राइट साइड में ये सिड़ी है जो की उपर चला जाता है लेप साइड में रूम है इसको पार्किंग भी आप बना सकते हैं और इसके नीचे ही जो पानी ये टंकी है बातरूम का टंकी इसी के नीचे है फ्यूचर में इसको पार्किंग भी आप लोग बना सकते हैं और आगे बढ़ने के साथ ये दूसरा रूम हो गया रूम का साइज 8 वाई 10 का है मेडियम क्लास के लिए ठीक है ये दूसरा तीसरा बैटरूम है अगर उसके हिसाब से जोड़े तो अभी के हिसाब से और ये किचन हो गया स्मॉल फैमली के लिए ये बढ़िया मकान रहेगा और काफी अच्छा ये डक दिया गया है हवा पानी के लिए और ये बाथरूम है बाथरूम भी अच्छा है मेडियम साइज का आईए उपर चलके देखते हैं क्या यहां का लोकेशन है कितना आसपास में कैसा सोसाइटी डेवलप हुआ है अभी आसपास में उतना डैबलब मक सोसाइटी नहीं है बट हाँ आसपास में लोग रहते हैं जैसा कि अभी आपको ये सत से आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा एरिया है अप्रोक्स ये आधा कठ्था में बना हुआ है और इसका प्राइज जो है 44,00,00 रुपया ओनर के त इसलिए हम 44,00,00,00 ये सामने से आगे जाएंगे न जो अभी मैं इसारा कर रहा था वहां से आपको राइट साइड में धलईया रास्ता मिल जाएगा ये अभी जो मकान है ये कच्छी रास्ता पर हैं जैसा कि आपको दिख रहा है और लोकेशन काफी बढ़िया है यहां से जो एम सॉस्पिरिटल है मतलब दस मिनट लगेगा मेबी बाइक से पैदल तो 20-25 मिनट लग जाएगा ये डक्ट हो गया और रहने की व्यू से फैमली के लिए अच्छा है सुसाइटी बढ़िया बनेगी फ्यूचर में क्यूंकि सारा प्लॉट इसके आस पास सारा बिका यहां का नजारा आसपास में काफी अपार्ट्मेंट सारे बने हुए हैं CTV क्यूकेश्ण ठीक ठाक है लोग मकान लेने के बाद रह सकते हैं और आसपास में लोग रही रहे हैं आसपास मार्केट है स्कूल है सारी अमनिटीज है कोई दककत नहीं है और वहां का लोकेशन का व्यू ये कहां से कितनी दूरी पड़ेगी एसकीन सोड में लेके ये वीडियो में मैंने कनेक्ट किया है इसी तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बहुत जल्द मिलते हैं नए वीडियो में जैहन्त